हेलो, आज हम लोग गोलीय अपवर्तक पृष्ठों से अपवर्तन पढ़ने से पूर्व गोलीय अपवर्तक पृष्ठ पढ़ लेते हैं, क्या होते हैं। तो वह गोलीय पृष्ठ जिसके दोनों ओर अलग अलग पारदर्शी माध्यम होता है, अपवर्तक गोलीय पृष्ठ कहलाता है। जैसे यहाँ पर, और दोनों ओर अलग अलग पारदर्शी माध्यम का मतलब है एक ओर विरल माध्यम हो और दूसरी ओर सघन माध्यम हो। यहाँ पर मैंने गोलीय पृष्ठ बनाया हुआ है। जैसे ये कांच की एक छड़ है, ठोस कांच की छड़, उसके सामने वाले सिरे को इस प्रकार से घिस दिया गया है, यानी सामने से देखने पर ये जो सिरा है वो उभरा हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये एस पी एस डैश ये एक गोलीय पृष्ठ है, इसके बाईं ओर वायु है और इधर दाहिनी ओर सघन माध्यम कांच है। तो ये जो एस पी एस डैश ये गोलीय पृष्ठ कहलाएगा। इसी प्रकार इस वाली कांच की रॉड में सामने का सिरा इस प्रकार घिस दिया गया है कि धंसा हुआ दिखाई देता है। तो यहाँ पर ये जो एस पी एस डैश है पृष्ठ, उसके इस ओर वायु है और इस ओर सघन माध्यम कांच है। तो ये भी एक गोलीय पृष्ठ हुआ। तो ये दोनों गोलीय पृष्ठ हैं। अब सामने से देखने पर ये गोलीय पृष्ठ उभरा हुआ दिखाई देता है तो इसको बोलते हैं उत्तल गोलीय पृष्ठ, और इसको धंसा हुआ दिखाई देता है इसको बोलते हैं अवतल गोलीय पृष्ठ। अब कुछ गोलीय पृष्ठ की परिभा वो कुछ संबंधित परिभाषाएं भी समझ लीजिए। ये ध्रुव जैसा कि हम लोगों ने दर्पणों में देखा था, तो गोलीय पृष्ठ का जो मध्य बिंदु होता है उसको ध्रुव कहते हैं। तो ये इसका मध्य बिंदु है पी, तो ये ध्रुव कहलाएगा। फिर सी वक्रता केंद्र है, तो ये जो गोलीय पृष्ठ है इसका केंद्र जिस बिंदु पर होगा, क्योंकि ये जो पार्ट है वो एक गोला बनाएगा, ऐसे कंप्लीट करेगा तो गोले का केंद्र वो कहलाएगा। तो यानी इस गोलीय पृष्ठ का जो केंद्र होता है वह कहलाता है वक्रता केंद्र। तो इसका वक्रता केंद्र इधर होगा दाहिनी तरफ, यानी सघन माध्यम में, और इसका वक्रता केंद्र अगर अवतल गोलीय पृष्ठ है तो इसका वक्रता केंद्र इधर होगा विरल माध्यम में। अब ये जो P से C तक की दूरी है, यानी ध्रुव से वक्रता केंद्र की दूरी को इसको कहते हैं वक्रता त्रिज्या। तो वक्रता त्रिज्या हमने यहाँ पर वक्रता त्रिज्या पहले भी हम लोग कैपिटल आर से लिखते थे, तो यहाँ पर वक्रता त्रिज्या दाहिनी तरफ को ली जा रही है, इसलिए इसको प्लस लेंगे और इस पर माइनस ले लेंगे। तो वक्रता त्रिज्या उत्तल गोलीय पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या पॉजिटिव ली जाती है और अवतल गोलीय पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या निगेटिव ली जाती है। और P व C से गुजरने वाली जो रेखा है वो मुख्य अक्ष कहलाती है। ये वाली रेखा बनी हुई है, ये मुख्य अक्ष कहलाती है। और वो दूरियां नापने के निर्देशांक ज्यामिति की चिन्ह परिपाटी सेम रहेगी। सारी प्रकाश किरणें हम लोगों को गोलीय पृष्ठ पर बाईं ओर से डालनी है, इस साइड से, और समस्त दूरियां हमें ध्रुव पी से नापनी है। तो ध्रुव पी से जो बाईं ओर दूरियाँ नापेंगे वो ऋणात्मक लेंगे और जो दाहिनी ओर दूरियाँ नापेंगे वो धनात्मक लेंगे। तो यहाँ पर जो वक्रता त्रिज्या आर है दाहिनी तरफ़ नापी गई, इसलिए इसको प्लस are लिखा गया है, और इसकी वक्रता त्रिज्या इधर मापी गई, इसलिए इसको माइनस are लिखा गया है। तो ये याद रखना है आपको गोलीय अपवर्तक पृष्ठों में। और भी जानकारी किताब से पढ़ लेना, वैसे तो इतनी पर्याप्त है। अब ये यहाँ पर यहाँ पर वायु की जगह कोई और भी माध्यम हो सकता है, दूसरा जैसे मान लो पानी भरा हो तो इधर पानी हो सकता है और इधर कांच हो सकता है। तो ये गोलीय पृष्ठ, यानी गोलीय पृष्ठ वही होता है जो दो माध्यमों को पृथक करे, उसको कहते हैं गोलीय पृष्ठ। गोलीय पृष्ठ मीन्स समतल पृष्ठ भी हो सकता है जो दो माध्यमों को पृथक करता है। ये हम लोग पहले पढ़, जैसे पानी का पृष्ठ है, पानी का पृष्ठ समतल पृष्ठ कहलाता है, समतल समतल अपवर्तक पृष्ठ, उसके ऊपर वायु होती है और नीचे सघन माध्यम पानी होता है, इसलिए उसको समतल अपवर्तक पृष्ठ कहेंगे, जिनको गोलीय अपवर्तक पृष्ठ कहेंगे। तो ये गोलीय अपवर्तक पृष्ठ के बारे में याद रखना है।